Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो मैक्रो और इंडियन इको की 30 to 40 minutes one shot lecture series हम लोगों ने कंप्लीट कर ली। अब बारी आती है बिजनेस स्टडीज की। आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बीएसटी की हमारी 30 to 40 minutes one shot lecture series. Again देखो बीएसटी में भी हमारे पास में 12 चैप्टर्स है, तो नेक्स्ट 12 डेज के अंदर हम लोग बीएसटी का हमारा पूरा कोर्स कंप्लीट करेंगे। डेली बेसिस पर आप लोगों के पास में एक एक चैप्टर की वन शॉट वीडियो आ रही होगी शाम को फाइव ओ क्लॉक फाइव थर्टी के करीब। तो डेली बेसिस पर एक एक चैप्टर कंप्लीट करेंगे हम लोग सिर्फ थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के अंदर। आज है हमारी सीरीज का डे वन। आज हम लोग करेंगे हमारा चैप्टर नंबर वन। क्या नाम है चैप्टर का? Nature and significance of management. देखो ये पूरा बेसिक चैप्टर है। इस चैप्टर के अंदर हम लोग बात करेंगे मैनेजमेंट क्या होता है, मैनेजमेंट के नेचर के बारे में बात करेंगे, मैनेजमेंट की क्या सिग्निफिकेंस है, लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट, सारी चीजें बेसिक चीजें हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। शुरू करें फटाफट से। देखो सबसे पहले बात करते हैं मैनेजमेंट होता क्या है। देखो मैनेजमेंट क्या होता है, एक मैनेजर का काम क्या होता है, एक मैनेजर अपने एम्प्लॉय से काम करवाता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन का जो भी गोल है उस गोल को अचीव करा जा सके। यही करता है ना मैनेजर। मैनेजर अपने एम्प्लॉय से काम करवाता है, दूसरों से काम करवाना, ताकि हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सके। जो भी ऑर्गेनाइजेशन का गोल है, सेल्स मैक्सिमाइज करना है, प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है, सोशल सर्विस है, जो भी गोल है वो अचीव करा जा सके। और साथ में काम कैसे हो, इफेक्टिवली भी हो और एफिशिएंटली भी हो। इफेक्टिवली का मतलब है कि जो भी काम है वो टाइम पर कंप्लीट हो जाना चाहिए, डेडलाइन तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। प्लस काम एफिशिएंटली हो, काम को सही तरीके से करना, काम को इस तरह से करा जाए कि रिसोर्सेज का कोई वेस्टेज नहीं होना चाहिए, काम को इस तरह से करा जाए कि काम को करने की कॉस्ट कम से कम आए। This is management. समझ में आ गया? तो मैनेजमेंट क्या है, एक ऐसा प्रोसेस है ऑफ गेटिंग थिंग्स डन, दूसरों से काम कराना ताकि हम हमारे ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सके इफेक्टिवली और एफिशिएंटली। समझ में आ गया? अब देखो मैनेजमेंट के अंदर जो मैनेजर है वो क्या करता है, वो सबसे पहले तो फोरकास्ट करता है। फोरकास्ट मतलब वो फ्यूचर से रिलेटेड कुछ ना कुछ अजम्पशन सेट करता है, प्लानिंग करता है कि फ्यूचर में क्या काम करना है, काम कैसे करना है, कौन सा काम किससे करवाना है, सारी चीजें वो प्लान करता है। उसके बाद में वो सारी चीजों को क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है, सारे रिसोर्सेज को अरेंज करता है, डिपार्टमेंट्स वगैरह बनाता है, स्टाफ हायर करता है, स्टाफ को कमांड देता है, इंस्ट्रक्शंस देता है, बताता है कि काम किस तरह से करना है, सारी एक्टिविटीज सारे डिपार्टमेंट्स के बीच में कोऑर्डिनेशन बैठा के चलता है, एक तालमेल बैठा के चलता है और पूरे ऑर्गेनाइजेशन की सारी एक्टिविटीज को कंट्रोल करना, ये सब कुछ किसमें आता है, मैनेजमेंट में आता है। समझ में आ गया मैनेजमेंट होता क्या है।
अब देखो ये जो मैनेजमेंट की हमारे पास में डेफिनेशन है, इसमें तीन वर्ड्स आए थे, प्रोसेस, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। तो मैनेजमेंट एक प्रोसेस क्यों है? देखो आप पूरी बुक के अंदर पढ़ोगे मैनेजमेंट एक प्रोसेस क्यों है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। सबसे पहले प्लानिंग करी जाती है, यानी कि एडवांस में डिसाइड करा जाता है what to do, how to do, when to do, from whom to do. उसके बाद में ऑर्गेनाइजिंग होता है, सारे के सारे रिसोर्सेज, सब चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना, डिपार्टमेंट्स वगैरह बनाना। फिर स्टाफिंग होता है, स्टाफ को हायर करना, स्टाफ को सैलरी देना, स्टाफ को सेटिस्फाइड फील कराना, स्टाफ को डायरेक्शन देना, स्टाफ को मॉनिटर करना कि किस तरह से काम करना है और देखना काम सही से तो हो रहा है ना, कंट्रोलिंग करना, जैसा प्लानिंग में सोचा था एक्चुअल काम उस तरह से तो हो रहा है ना, कहीं कोई डिफरेंसेस तो नहीं आ रहे, और अगर डिफरेंसेस आ रहे हैं तो उन्हें करेक्ट करना। तो मैनेजमेंट क्या है, इसमें पांच चीजें होनी है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कंट्रोलिंग, करेक्ट है। एफिशिएंसी, काम को किस तरह से करना, इफेक्टिवली करना और एफिशिएंटली करना। देखो मैंने क्या बताया, इफेक्टिवनेस का मतलब है काम को टाइम पर कंप्लीट करना, doing the right task at the right time, जो भी हमारी डेडलाइन है उस तक काम को कंप्लीट कर देना, गोल को अचीव करना इज इफेक्टिवनेस। समझ में आया? लेकिन काम को राइट वे में करना, सही तरीके से करना, इस तरह से करना कि रिसोर्सेज का वेस्टेज कम से कम हो, हमारी काम को करने की कॉस्ट कम से कम आए, इसे हम लोग बोलते हैं एफिशिएंसी। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, दोनों में डिफरेंस पूछा जाएगा। तो देखो इफेक्टिवनेस का मतलब है टास्क को कंप्लीट करना, मैटर नहीं करता काम को करने की कॉस्ट क्या आ रही है, लेकिन एफिशिएंसी का मतलब है काम को इस तरह से करना कि कॉस्ट कम से कम आए, सारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो। समझ में आया? ऑब्जेक्टिव क्या है? इफेक्टिवनेस का मकसद है काम को कंप्लीट करना, गोल को अचीव करना। यहां पर मेन मकसद है कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, देखना भाई कॉस्ट कितनी आ रही है, कॉस्ट हमारी कम से कम आए। मेन मकसद क्या है? टास्क को करना, सही टास्क को करना। यहां पर मेन मकसद है टास्क को राइट वे में करना कि हमारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो। समझ में आ गया? अब देखो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो इफेक्टिवनेस है और एफिशिएंसी है, these are the two sides of the same coin, ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, इन्हें हम एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। बोले तो अकेले इफेक्टिवनेस से भी काम नहीं चलेगा। इफेक्टिवनेस का मतलब है टास्क कंप्लीट करना टाइम तक, अकेले इससे भी काम नहीं चलेगा। मान लो टास्क कंप्लीट हो गया हमारा टाइम पर, लेकिन टास्क को कंप्लीट करने की कॉस्ट बहुत ज़्यादा आई है, रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा वेस्टेज हो गया, इसका भी कोई मतलब नहीं है। और मान लो हम लोगों ने टास्क को बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंसी से करा है कि टास्क को करने की कॉस्ट कम से कम आई है, रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हुआ है, लेकिन टास्क दस दिन में करना तो उस काम को करने में हमने पच्चीस दिन लगा दिए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। दोनों चीजें साथ साथ में चलती है, these are the two sides of the same coin. तो समझ में आ गया मैनेजमेंट होता क्या है। मैनेजमेंट एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर मैनेजर दूसरों से काम करवाता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करा जा सके, इफेक्टिवली भी, टाइम पर भी और एफिशिएंसी के साथ में विद मिनिमम कॉस्ट। क्लियर है यहां तक?
आगे बात करते हैं, देखो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट बोले तो देखो कैरेक्टरिस्टिक्स भी लिखा हुआ आ सकता है एग्जाम में, Nature भी लिखा हुआ आ सकता है, फीचर्स भी लिखा हुआ आ सकता है। मैनेजमेंट के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो देखो सबसे पहला आता है गोल ओरिएंटेड प्रोसेस है। मैनेजर ऐसे ही थोड़ी ना हवा में सारी चीजों को मैनेज करता है, वो मैनेज क्यों कर रहा है? ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सके। तो प्री डिफाइंड गोल होता है कि सेल्स मैक्सिमाइज करनी है, प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है, मार्केट में अपना शेयर इंक्रीज करना है। इस गोल को अचीव करने के लिए सारी एक्टिविटीज को मैनेज करा जाता है। समझ में आया? मैनेजमेंट एक परवेसिव फंक्शन है, सब में लिख कर आना है ये आपको। परवेसिव का मतलब है देखो मैनेजमेंट हर जगह होता है, चाहे एक चाय की दुकान हो, चाहे एक बड़ी सी मल्टीनेशनल कंपनी हो, चाहे एक प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे एक एनजीओ हो, चाहे एक छोटी सी दुकान है, बड़ी सी दुकान है, चाहे एक मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न है, चाहे एक सर्विस देने वाला ऑर्गेनाइजेशन है, हर जगह पर मैनेजमेंट होता है। हर जगह का मतलब है परवेसिव। मैनेजमेंट क्या है? मल्टी डायमेंशनल है। मल्टी डायमेंशनल मतलब मैनेजर को वर्क को भी मैनेज करना होता है, उसे पीपल यानी कि लोगों को भी मैनेज करना ज़रूरी है, और उसे ऑपरेशन सारे के सारे काम को भी मैनेज करना ज़रूरी है। देखो मैनेजर ये मेक श्योर करके रखता है कि जो भी वर्क है, जो भी काम है, वो टाइम पर कंप्लीट हो, मतलब इफेक्टिवली कंप्लीट हो, और काम इस तरह से हो कि रिसोर्सेज का वेस्टेज कम से कम हो, हमारे सारे के सारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो, कॉस्ट कम से कम आए, काम एफिशिएंटली हो। तो ये हो गया मैनेजमेंट ऑफ वर्क। मैनेजर जो है वो पीपल यानी कि लोगों को भी मैनेज करता है, वो दिमाग में रखता है, एक अच्छा मैनेजर हमेशा दिमाग में रखता है अपने एम्प्लॉयज़ की नीड्स कि मेरे एम्प्लॉयज़ की क्या ज़रूरत है, मेरा बंदा जो है वो सैलरी के अंदर इंक्रीमेंट चाहता है, वो प्रमोशन चाहता है, वो पीयर रिकॉग्निशन चाहता है, वाहवाही चाहता है, अपनी तारीफ चाहता है, क्या चाहता है। तो इंडिविजुअल पर्सन्स की नीड्स को सेटिस्फाई करना, और जब हम इंडिविजुअल पर्सन्स की नीड्स को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो मैनेजर ये भी दिमाग में रखे कि ग्रुप ऑफ पीपल की क्या नीड्स है। कहीं पूरे के पूरे सारे ग्रुप ऑफ पीपल को ये ना लगना लगे कि मैनेजर जो है वो एक पर्टिकुलर बंदे के टुवर्ड्स बायस्ड है, भेदभाव कर रहा है। तो सब लोगों की नीड्स को फुलफिल करना, ये किसमें आता है? मैनेजमेंट में। और एक होता है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, पूरी की पूरी जो ऑपरेटिंग साइकिल होती है ना उसे मैनेज करना कि रॉ मटीरियल परचेज करना है सबसे पहले, फिर उस रॉ मटीरियल को फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट करना है, फिर फिनिश्ड गुड्स को सेल करना है, पूरी की पूरी ऑपरेटिंग साइकिल को मैनेज करना, सब कुछ किसमें आता है? मैनेजमेंट में। समझ में आया? मैनेजमेंट क्या है? एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। अभी पीछे मैंने आपको बताया था मैनेजमेंट में पांच फंक्शंस होते हैं। कभी कोई मैनेजर किसी चीज की प्लानिंग कर रहा है तो कभी कोई दूसरा मैनेजर किसी चीज को ऑर्गेनाइज कर रहा है, रिसोर्सेज को अरेंज कर रहा है, डिपार्टमेंट्स बना रहा है। कोई मैनेजर स्टाफिंग करता है, स्टाफ को हायर करता है, स्टाफ को सैलरी देता है, स्टाफ को खुश रखता है। कोई मैनेजर वर्कर्स को डायरेक्शन दे रहा है, इंस्ट्रक्शंस दे रहा है, मॉनिटर कर रहा है, कोई कंट्रोलिंग का काम कर रहा है। तो मैनेजमेंट क्या है? एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है जो चलता ही रहता है, नेवर एंडिंग प्रोसेस है।
ग्रुप एक्टिविटी है, एक सिंगल बंदा पूरी ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज नहीं कर सकता। एक छोटी सी दुकान है तो एक बंदा पूरी ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज कर सकता है, but when it comes to a multinational company एक सिंगल बंदा पूरी ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज नहीं कर सकता। There are a group of people, top level managers, middle level managers, lower level managers, हर किसी के अपने अपने काम हैं, अपनी अपनी ड्यूटीज हैं, मिलकर वो ऑर्गेनाइजेशन को चलाते हैं। डायनेमिक फंक्शन है, डायनेमिक मतलब इसमें चेंजेस होते रहते हैं। देखो हमें पता है हमारा जो बिजनेस का एनवायरनमेंट है वो कैसा है, डायनेमिक है, मतलब इट कीप्स ऑन चेंजिंग। कभी सरकार बदल जाती है, अभी इलेक्शंस हुए थे, कभी देखो आप कोविड जैसी कोई सिचुएशन आ जाती है, कभी टैक्स लॉस चेंज हो जाते हैं जैसे जीएसटी वगैरह आ गया, कभी हमारी एक्सटर्नल पॉलिसीज़ में कोई चेंज आ जाता है, पॉलिटिकल पॉलिसीज़ में चेंज आ जाता है, कभी टेक्नोलॉजी में चेंज आ जाता है। तो बिजनेस को भी अपने अंदर चेंज लेकर आना ज़रूरी है, अदरवाइज बिजनेस सर्वाइव नहीं कर पाएगा। अगर टेक्नोलॉजी में चेंज आ गया, हम वही पुरानी आउटडेटेड टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, हमारा बिजनेस लॉन्ग रन में नहीं चल पाएगा। तो वही है, मैनेजर क्या करता है, बिजनेस के अंदर चेंजेस लेकर आता है according to the changes taking place in business environment. तो डायनेमिक फंक्शन हो गया। और मैनेजमेंट इनटैंजिबल है, मैनेजमेंट को आप फिजिकली नहीं देख सकते, इसे आप टच नहीं कर सकते, इसे आप महसूस कर सकते हो। एक हॉस्पिटल में गए, सारे काम फटाफट फटाफट से हो रहे हैं, कोई टाइम नहीं लग रहा, आप बोलोगे बढ़िया मैनेजमेंट है। एक हॉस्पिटल में गए, बहुत देर लाइन में खड़ा होना पड़ रहा है, प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हो रहा, आप क्या बोलोगे, बकवास सा मैनेजमेंट है। तो मैनेजमेंट को हम महसूस कर सकते हैं, इसे हम फील कर सकते हैं, इसे हम फिजिकली देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते। समझ में आ गई बातें, क्लियर है? ये हम लोगों ने क्या देखा, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। आगे बात करते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट, कि मैनेजमेंट के क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। ऑब्जेक्टिव्स मतलब कि मैनेजमेंट का क्या गोल है, मैनेज क्यों करा जा रहा है चीजों को, उसके पीछे क्या मकसद है, क्या एंड रिजल्ट है। तो there are three types of objectives. एक होते हैं ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स, पूरे ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स। एक होते हैं सोशल ऑब्जेक्टिव्स, सोसाइटी के टूवर्ड्स कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, और एक होते हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स। तो देखो नंबर वन हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स मतलब हमारे ऑर्गेनाइजेशन के क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो तीन तरह के ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। नंबर वन है सर्वाइवल। सबसे पहले हमारा ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव तो कर जाए। अगर आपका एक नया ऑर्गेनाइजेशन है तो आप चाहोगे कि भाई इस कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में हमारा ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव तो करे, जो कॉस्ट हम लोगों ने लगाई है, सौ रुपये लगाए हैं तो हम सौ रुपये रिकवर तो कर ले। हम प्रॉफिट के बारे में नहीं सोचेंगे, हम सिर्फ सर्वाइव करने के बारे में सोचेंगे कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में। उसके बाद में सर्वाइव कर गए, अब हम प्रॉफिट कमाने के बारे में सोचते हैं। सौ लगाए थे, एक सौ बीस अर्न करना चाहते हैं, एक सौ पचास अर्न करना चाहते हैं, हम प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, क्योंकि प्रॉफिट बहुत ज़रूरी है। जब हम प्रॉफिट कमा लेते हैं उसके बाद में हम ग्रोथ के बारे में सोचते हैं, अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के बारे में सोचते हैं, नई ब्रांचेस डालते हैं, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हमारे बढ़ाते हैं, नंबर ऑफ प्रोडक्ट हम लोग बढ़ाने लगते हैं, हमारे बिजनेस को ग्रो करते हैं। समझ में आ गया organisational objective, survival, profit and growth. एक होता है सोशल ऑब्जेक्टिव्स। देखो हर बिजनेस की सोसाइटी के टूवर्ड्स एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्योंकि बिजनेस सोसाइटी में ही ऑपरेट करता है।
बिजनेस जो लेबर यूज़ कर रहा है, जो एम्प्लॉयज़ यूज़ कर रहे हैं, वो भी सोसाइटी के ही लोग हैं, सोसाइटी का ही एक पार्ट है, तो सोसाइटी के टूवर्ड्स भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। इन्हें हम लोग बोल देते हैं सोशल ऑब्जेक्टिव्स। जैसे सोसाइटी को अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट सप्लाई करना, वो भी एक रीजनेबल प्राइस पर, बहुत ज़्यादा चार्ज नहीं करना। हमारी सोसाइटी के अंदर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ देना, बहुत सारे लोगों को हायर करना ताकि उन लोगों को रोजगार मिले। कम्युनिटी को फाइनेंशियल सपोर्ट भी देना, बहुत बार होता है ना बड़े बड़े बिजनेस वाले, मैं अंबानी वगैरह की बात कर रही हूँ, बड़ा बड़ा डोनेशन देते हैं, कम्युनिटी को फाइनेंशियली सपोर्ट करते हैं। Environment friendly methods of production को यूज करना, ऐसे मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन को यूज करना जिसकी वजह से हमारे एनवायरनमेंट को कोई हार्म ना हो। हमारी सोसाइटी का जो वीकर सेक्शन है, बेचारे हैंडीकैप लोग हैं या फिर जो आ, बहुत ही ज़्यादा वीकर लोग हैं जिनके पास में उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, उन्हें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना। गवर्नमेंट और एनजीओज के जो प्रोग्राम्स होते हैं उन्हें सपोर्ट करना, बहुत सारी सिविक एक्टिविटीज़ करना। आप लोगों ने देखा होगा सामूहिक विवाह वगैरह के लिए पैसा देना, डोनेशन वगैरह देना, कहीं फ्लड्स आ गए उसके लिए पैसा डोनेट कर दिया, सब कुछ किस में आता है? सोशल ऑब्जेक्टिव्स में। और लास्ट आता है पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि एम्प्लॉयज के टूवर्ड्स भी तो ऑर्गेनाइजेशन की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना। अगर देखो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एम्प्लॉयज़ हैं वो सेटिस्फाइड फील करेंगे, वो मोटिवेटेड फील करेंगे, तो वो अपना बेस्ट देंगे, उनकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, अपने आप ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छा है ना। तो इन लोगों के टूवर्ड्स भी ऑर्गेनाइजेशन की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एम्प्लॉयज़ को अच्छी सैलरी देना कि वो एक अच्छा लाइफस्टाइल जी सके, उन्हें टाइम टू टाइम प्रमोशन देना, उनकी ट्रेनिंग करवाना ताकि उनकी पर्सनल ग्रोथ भी हो सके। पीयर रिकॉग्निशन, किसी बंदे ने कुछ अच्छा करा है, किसी ने कोई बग फाइंड आउट करा है, किसी ने कोई अपना टारगेट से भी ज़्यादा अचीव कर लिया, तो पीयर रिकॉग्निशन, सबके सामने उसे कॉन्ग्रेचुलेट करो, डेमो बोर्ड पर उसकी फोटो लगाओ, उसे एक पहचान मिले। सेल्फ रिस्पेक्ट, सारे के सारे कोलीग्स की रिस्पेक्ट हो, एक हेल्दी वर्किंग एनवायरनमेंट हो जहां पर फीमेल सेफ फील करे, ये सब किस में आता है? पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स में। समझ में आ गए तीनों ऑब्जेक्टिव्स। आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, यानी कि Significance of मैनेजमेंट की मैनेजमेंट क्यों जरूरी है। नंबर वन है management helps in group goal, achieving group goal. देखो एक मैनेजर का काम क्या होता है, ये इमेज देखना, ये जो मैनेजर है ये अपने सारे के सारे एम्प्लॉयज को एक डायरेक्शन में लेकर जाता है, और वो डायरेक्शन क्या है कि हमें हमारे ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करना है। गोल कुछ भी हो सकता है, मैंने बताया आपको, प्रॉफिट ज़्यादा कमाना भी हो सकता है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन हो सकता है, सेल्स मैक्सिमाइजेशन हो सकता है, मार्केट में अपने शेयर को इंक्रीज करना है। तो ग्रुप गोल को अचीव करने के लिए जो मैनेजर है वो सारे एम्प्लॉयज को एक डायरेक्शन में लेकर जाता है। मैनेजमेंट इंक्रीजेस एफिशिएंसी, मैनेजर काम किस तरह से करता है, बहुत ही एफिशिएंटली काम करता है। बताया था ना मैंने कि काम इस तरह से हो, आ, मतलब काम को राइट वे में करना, काम इस तरह से हो कि काम को करने की कॉस्ट कम से कम आए, रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होना चाहिए, कोई वेस्टेज नहीं होना चाहिए, तो एफिशिएंसी इंक्रीज होगी।
Management creates a dynamic organisation. अभी पीछे भी समझाया था, जैसे ही एनवायरनमेंट में चेंज आता है हमें बिजनेस के अंदर चेंज लेकर आना ज़रूरी है। नई टेक्नोलॉजी आ गई या फिर लोगों का टेस्ट चेंज हो गया है, मार्केट में कोई नया फैशन या ट्रेंड आया तो हमें बिजनेस में चेंज लेकर आना ज़रूरी है। ये सारे काम कौन करता है? मैनेजर करता है। वो एक डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन बनाता है, बदलता हुआ ऑर्गेनाइजेशन बनाता है। Helps in achieving personal objectives. Management जो है, जो मैनेजर्स हैं, वो सिर्फ ग्रुप गोल को अचीव करने पर ही फोकस नहीं करते, वो ये जो इंडिविजुअल्स हैं ना, इनके पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने पर भी फोकस करते हैं। बताते हैं कि अगर हम लोगों ने ग्रुप गोल अचीव कर लिया ना तो हम आपको इंक्रीमेंट देंगे, हम आपको पीयर रिकॉग्निशन देंगे, सबके सामने आपकी वाहवाही होगी, आपको बोनस मिलेगा, आपको कंपनी के शेयर्स फ्री में ऑफर करे जाएंगे। तो यहाँ पर हम पर्सनल गोल्स के बारे में भी सोचते हैं, बंदों की सैलरी बढ़ा दी, पीयर रिकॉग्निशन है, इंक्रीमेंट दे दिया, ट्रेनिंग प्रोवाइड करी, इन सब चीज़ों के बारे में। Management helps in development of society, और मैनेजमेंट जो है वो सोसाइटी के डेवलपमेंट के बारे में भी सोचता है। कैसे सोसाइटी को अच्छी क्वालिटी के गुड्स देना, वो भी रीजनेबल प्राइस पर, एम्प्लॉयज़ को अच्छी सैलरी देना, क्योंकि एम्प्लॉयज़ भी क्या है, सोसाइटी का ही एक पार्ट है, कॉम्पिटेटिव सैलरी देना उन्हें, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करना। आप जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करोगे हमारी कंट्री का जीडीपी इंक्रीज होगा, पूरे नेशन के लिए अच्छा है, तो सोसाइटी के लिए भी डेवलपमेंट में हेल्प करता है मैनेजमेंट। समझ में आ गई यहाँ तक बातें? आगे बात करते हैं नेचर ऑफ मैनेजमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक तो अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा ऑब्जेक्टिव्स बहुत इंपॉर्टेंट था, तीनों ऑब्जेक्टिव्स, फिर ये इंपॉर्टेंट है नेचर ऑफ मैनेजमेंट। यहाँ से 100% लिखवा लो, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि मैनेजमेंट साइंस है या आर्ट है या प्रोफेशन है, ये सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं, देखो मैनेजमेंट एज एन आर्ट। अब आर्ट क्या होता है, मतलब आर्ट सुन के दिमाग में सिर्फ इतना सा आता है कि पेंटिंग वेंटिंग करना ये सिर्फ आर्ट होता है। आर्ट में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। आर्ट में क्या है, देखो अगर आपके पास में आर्ट्स है, है ना, आर्ट्स के अंदर क्या होता है, सबसे पहले आपको बहुत सारी बुक्स को पढ़ना पड़ता है, सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है। आर्ट्स का भी ऐसे ही काम नहीं हो जाता, बहुत सारे लोग हैं जो डांस में पीएचडी करते हैं, जो म्यूजिक में पीएचडी करते हैं, तो ऐसे ही थोड़ा ना कि सिर्फ डांस करते रहेंगे, सिर्फ म्यूजिक गाते रहेंगे, उन्हें बहुत सारी बुक्स को पढ़ना पड़ता है, वो सारे गामा पा पूरी थ्योरी पढ़नी पड़ती है। तो सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है वो तो है, साथ ही साथ में जब आपने थ्योरेटिकल नॉलेज ले ली उसके बाद में आप अपनी स्किल्स लगाते हो, आप अपनी क्रिएटिविटी दिखाते हो, आपकी जो प्रैक्टिस है, इतने सालों का एक्सपीरियंस है, उसकी हेल्प से आपके अंदर परफेक्शन आता है, फिर आप कुछ नया निकालते हो, कुछ ना कुछ नया बनाते हो। समझ में आया? तो आर्ट के अंदर थ्योरेटिकल नॉलेज भी है, सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज भी है, साथ में बंदे की क्रिएटिविटी और प्रैक्टिस एक्सपीरियंस का भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आर्ट का नंबर वन फीचर क्या है? थ्योरेटिकल नॉलेज। अगर आप किसी चीज़ के अंदर जो भी कर रहे हो, आर्ट के अंदर मास्टरी कर रहे हो, तो उसके लिए आपको बहुत सारी बुक्स को रीड करना ज़रूरी है। सेम ऐसे ही मैनेजमेंट की फील्ड में भी बहुत सारी सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, बहुत सारी थ्योरेटिकल नॉलेज का होना ज़रूरी है। जैसे आप ये बीएसटी की किताब पढ़ रहे हो, इलेवंथ में पढ़ के आए थे, ट्वेल्थ में पढ़ रहे हो, अगर आगे आप कुछ करते हो मैनेजमेंट के अंदर तो बीबीए में बहुत सारी बुक्स रीड करोगे, एमबीए में बहुत सारी बुक्स रीड करोगे। तो ये जो फीचर है ना आर्ट का, ये मैनेजमेंट के अंदर प्रेजेंट है। समझ में आया? दोनों के अंदर बहुत सारी बुक्स को पढ़ना जरूरी है, सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, बहुत सारी बुक्स, टेक्स्ट मटेरियल अवेलेबल है। सेकंड है पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। आर्ट में ऐसा ही होता है, सारे गामा पा सबने सीखा, थ्योरी सबने सीखी, लेकिन सबका अपना अपना पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन होता है। कोई रैप सॉन्ग्स बना देता है, कोई सॉफ्ट म्यूजिक गाता है उससे, कोई कुछ अलग करता है अलग अलग तरह से। तो सब लोग अपना पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन, अपनी क्रिएटिविटी दिखाते हैं, अपनी स्किल्स दिखाते हैं, कुछ ना कुछ नया क्रिएट करते हैं। मैनेजमेंट में भी सेम ऐसा ही होता है। हर बंदा मैनेजमेंट की ऑलमोस्ट सेम पढ़ाई कर रहा है, बट हर किसी का अपने ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करने का तरीका बहुत अच्छा है। कई बार तो ऐसा होता है कोई बंदा बहुत ही अच्छी जगह से मैनेजमेंट की डिग्री लेकर आया है, एमबीए करके आया है, फिर भी उसे ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करना नहीं आता, क्योंकि थ्योरेटिकल नॉलेज है, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन नहीं है। कोई इंसान है उसने कोई एमबीए की डिग्री नहीं ली, फिर भी वो ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही अच्छे से मैनेज करता है। तो यहाँ पर पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन, खुद की क्रिएटिविटी स्किल्स भी इंपॉर्टेंट है। तो ये फीचर भी हमारा आर्ट का मैनेजमेंट में प्रेजेंट है कि भाई मैनेजमेंट में भी ऐसा ही होता है, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन, स्किल और क्रिएटिविटी लगानी पड़ती है। Based on practice and creativity. Art में ऐसा ही होता है, आपने लाख थ्योरेटिकल नॉलेज ले ली, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, रियाज नहीं कर रहे हो, जब तक आप अपनी क्रिएटिविटी उसमें ऐड ऑन नहीं कर रहे हो, तब तक आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। मैनेजमेंट में भी सेम ऐसा ही है, आपने लाख थ्योरेटिकल नॉलेज ले ली, लेकिन अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है, आपने अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस को मैनेज नहीं करा, बहुत सारे बंदों के साथ में डील नहीं करा, जब तक आपने प्रैक्टिस, एक्सपेरिमेंट्स, एक्सपीरियंस नहीं लिया, तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये फीचर भी आर्ट का मैनेजमेंट में प्रेजेंट है। तीनों के सामने देखो मैंने टिक लगाया है, तीनों फीचर्स आर्ट के मैनेजमेंट में प्रेजेंट हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं मैनेजमेंट एक आर्ट है। Management is an art of getting things done by others. अब ये जो लाइन है ये एमसीक्यूज में पूछी जा सकती है, याद रखना। Management is an art of getting things done by others. समझ में आ गया? दूसरा आता है साइंस। साइंस आप सब लोग जानते हो। साइंस में क्या होता है, साइंस में भी देखो बहुत सारी systematic and organised body of knowledge है। साइंस की नॉलेज लेनी है तो भी मार्केट में बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, नेट पर बहुत सारा टेक्स्ट मटेरियल अवेलेबल है। लेकिन ये जो साइंस की चीज़ें वो ऐसे लप्पों में थोड़ी ना बन गई। साइंस की चीज़ें बनी हैं, बहुत बार रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स करे गए हैं, तब जाके साइंस के कोई प्रिंसिपल्स बनते हैं। सारी चीज़ें कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर बेस्ड हैं कि इसको इससे रिएक्ट करवाएंगे तो ये रिएक्शन होगा, कॉज एंड इफेक्ट है ना, इसको ऐसा करेंगे तो ये ऐसा होगा, एप्पल को छोड़ेंगे तो वो नीचे ही जाएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो साइंस क्या है, सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, लेकिन सारी की सारी चीजें जो हैं फाइंडिंग्स, फैक्ट्स, फिगर्स, इवेंट्स पर बेस्ड हैं, लॉजिकल थिंकिंग पर बेस्ड हैं, बहुत बार एक्सपेरिमेंट करके साइंस के प्रिंसिपल्स आए हैं और सारी चीज़ें कैसी हैं, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर बेस्ड है कि इसको ऐसा रिएक्ट करवाएंगे तो ये निकल कर आएगा। अब देखते हैं मैनेजमेंट साइंस होता है क्या। सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज ये तो है। साइंस को पढ़ने के लिए भी मार्केट में बहुत सारा टेक्स्ट मटीरियल, बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है। मैनेजमेंट को पढ़ने के लिए भी बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं। तो ये फीचर तो हमारा साइंस का मैनेजमेंट में प्रेजेंट है, टिक लगा दिया। Principles are based on experimentation. जो साइंस के प्रिंसिपल्स हैं वो ऐसे ही नहीं बने, बहुत बार एक्सपेरिमेंट्स करे हैं तब जाके साइंस के प्रिंसिपल्स बने हैं। रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स करे हैं, बार बार एप्पल को गिराया गया है, अलग अलग चीज़ों को रिएक्ट कराते हैं तब पता चलता है यार ये फॉर्म होता है। तो साइंस के प्रिंसिपल्स बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स के बाद में बने हैं। और सेम इसी तरह से जो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं वो भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स के बाद में ही बने हैं, लेकिन जो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं वो कई बार चेंज हो जाते हैं। कैसे चेंज हो जाते हैं? मैनेजर्स को किसके साथ में डील करना पड़ता है? ह्यूमन बींग्स के साथ में डील करना पड़ता है, लेबर्स के साथ में, एम्प्लॉयज़ के साथ में डील करना पड़ता है। और ह्यूमन बिहेवियर को हम कभी भी एडवांस में प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, अंदाज़ा नहीं लगा सकते, हर बंदे का नेचर अलग अलग होता है। तो ये फीचर जो है ना साइंस का, ये मैनेजमेंट में आधा अधूरा प्रेजेंट है। तो हम बोलते हैं this feature of science is partially present in management. आधा प्रेजेंट है, आधा प्रेजेंट नहीं है। समझ में आ गया? हालांकि जो प्रिंसिपल्स हैं वो एक्सपेरिमेंट्स के बाद में ही बने हैं, बट वही होता है ना, ह्यूमन बिहेवियर को हम इजीली प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। लास्ट है यूनिवर्सल वैलिडिटी। साइंस के जो प्रिंसिपल्स है वो हर जगह अप्लाई होते हैं, इंडिया में भी अप्लाई होते हैं, यूएसए में भी अप्लाई होते हैं, कनाडा, चाइना, सब जगह अप्लाई होंगे। यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी है, पर्टिकुलर चीज को पर्टिकुलर चीज के साथ में रिएक्ट करवाओगे तो ये आउटकम होगा, हर जगह सेम होगा। लेकिन मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स जो है वो यूनिवर्सल नहीं है, हर जगह अप्लाई नहीं होते, सिचुएशन टू सिचुएशन बदलते रहते हैं, इन्हें हमें सिचुएशंस के हिसाब से मॉडिफाई करना पड़ता है, चेंज करना पड़ता है। तो ये जो फीचर है साइंस का, ये मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं है। तो फर्स्ट वाले पे टिक था, सेकंड वाले पे टिक और क्रॉस दोनों है, पार्शियली प्रेजेंट था, और फोर्थ थर्ड वाले पे हमारा क्रॉस है। तो हम बोल सकते हैं जो मैनेजमेंट है वो प्योर साइंस तो नहीं है, प्योर साइंस नहीं है, वो एग्जैक्ट साइंस नहीं है। इसके बजाय हम बोलते हैं मैनेजमेंट क्या है, इन एग्जैक्ट साइंस है या फिर सोशल साइंस है। इस लाइन से भी एग्जाम में एमसीक्यू बनता है, पूछा जाएगा। समझ में आया? आगे बढ़े। अब बात करते हैं मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बनने के चांसेस ज्यादा हैं। देखो प्रोफेशन में क्या होता है, डॉक्टर हो गए, सीए हो गए, सीएस हो गया, लॉयर हो गया, इंजीनियर हो गया, ये सब क्या है, प्रोफेशन है। प्रोफेशन के लिए भी आपको बहुत सारी बुक्स को पढ़ना पड़ेगा, स्पेशलाइज्ड नॉलेज का होना ज़रूरी है, यहाँ पर ट्रेनिंग का होना ज़रूरी है। लेकिन प्रोफेशन में एक स्पेशल बात है, एंट्री कैसी होती है, रेस्ट्रिक्टेड होती है। हर कोई डॉक्टर नहीं बन सकता, आपके पास में डिग्री का होना ज़रूरी है, आपके पास में सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। हर कोई लॉयर नहीं बन सकता, हर कोई सीए नहीं बन सकता, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है, ज़रूरी है आपने वो एग्जाम्स क्वालिफाई करे हैं, आपके पास में सर्टिफिकेट है, आपके पास में डिग्री का होना ज़रूरी है। तो मेन बात प्रोफेशन में यही है, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है। हर कोई एज अ डॉक्टर प्रैक्टिस नहीं कर सकता, हर कोई एज अ सीए प्रैक्टिस नहीं कर सकता, आपके पास में डिग्री का और सर्टिफिकेट का होना ज़रूरी है।
तो नंबर वन है well defined body of knowledge, ये सब में प्रेजेंट है। प्रोफेशन के अंदर भी बहुत सारी well defined body of knowledge है, बहुत सारी किताबों को पढ़ना जरूरी है। सेम ऐसे ही मैनेजमेंट की अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो भी आपके पास में बहुत सारा study material, text material available है, बहुत सारी किताबों को पढ़ना जरूरी है। अभी पढ़ रहे हो बीएसटी की बुक, आगे चल के बीबीए है, एमबीए, बहुत सारी बुक्स को पढ़ना जरूरी है। तो ये वाला तो प्रेजेंट है, टिक कर दिया। रेस्ट्रिक्टेड एंट्री, देखो प्रोफेशन के लिए जरूरी है कि रेस्ट्रिक्टेड एंट्री होती है, हर कोई एज अ डॉक्टर प्रैक्टिस नहीं कर सकता, हर कोई as a CA, as a lawyer practice नहीं कर सकता। रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है, आपके पास में पर्टिकुलर डिग्री होनी चाहिए, आपने वो एग्जाम क्वालिफाई करा हुआ होना चाहिए, तभी आप एज अ डॉक्टर प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन ये चीज मैनेजमेंट के अंदर नहीं है। आप अगर आपके पास में एमबीए की डिग्री नहीं है ना, तो भी आप किसी कंपनी के अंदर मैनेजर बन सकते हो। आप खुद की कोई कंपनी खोल के उसके मैनेजर बन जाओ, चाहे आपने दसवीं ही पास करी है, है ना ऐसा। लेकिन वही है, आजकल जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो मैनेजर की जॉब सिर्फ एमबीए डिग्री होल्डर्स को ही दे रही हैं। तो हाल फिलहाल तो ये जो फीचर है ना प्रोफेशन का, ये मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं है, लेकिन फ्यूचर में ये फीचर मैनेजमेंट में प्रेजेंट हो सकता है। समझ में आया? This feature of profession is not present in management, लेकिन वेरी सून ये जो फीचर है ये मैनेजमेंट में प्रेजेंट हो सकता है। समझ में आया? नेक्स्ट है प्रेजेंस ऑफ प्रोफेशनल एसोसिएशन। देखो प्रोफेशंस के लिए बहुत सारे प्रोफेशनल एसोसिएशंस होते हैं। जैसे अगर मैं डॉक्टर्स की बात करूं तो इंडियन मेडिकल काउंसिल हो गया, है ना। इन प्रोफेशनल एसोसिएशंस के अंदर अपने आप को रजिस्टर करवाना ज़रूरी है। जैसे अगर मैं सीए की बात करूं तो institute of chartered accountants of India हो गया, लॉयर की बात करूं तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया हो गया। तो प्रोफेशंस के लिए बहुत सारे प्रोफेशनल एसोसिएशंस होते हैं जहां पर उन लोगों को रजिस्टर करवाना ज़रूरी है, तभी आप प्रैक्टिस कर सकते हो इन सब चीज़ों के लिए। सेम ऐसे ही मैनेजमेंट के लिए भी बहुत सारे प्रोफेशनल एसोसिएशंस हैं, जैसे ए I am ए है in New Delhi, all India management associations. लेकिन मैनेजमेंट के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो लोग इन ऑर्गेनाइजेशंस, इन एसोसिएशंस के अंदर अपने आप को रजिस्टर करवाएं। समझ में आया? डॉक्टर को रजिस्टर करवाना ज़रूरी है, सीए को रजिस्टर करवाना ज़रूरी है, लॉयर को रजिस्टर करवाना ज़रूरी है। ये चीज़ मैनेजर्स के लिए ज़रूरी नहीं है। तो ये फीचर भी हमारे प्रोफेशन का मैनेजमेंट में आज तो प्रेजेंट नहीं है, लेकिन फ्यूचर में प्रेजेंट हो सकता है। समझ में आया? फोर्थ है एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट। अब क्या करा, इन प्रोफेशनल एसोसिएशंस में अपने आप को रजिस्टर करवा लिया तो इनका एक कोड ऑफ कंडक्ट भी फॉलो करना पड़ेगा, बिहेवियर फॉलो करना पड़ेगा। बहुत सारी चीजें होती है ना कि डॉक्टर ये कर सकता है, ये नहीं कर सकता। आपका एक एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट हो सकता है कि आप ऐसा कर सकते हो, ऐसा नहीं कर सकते। अगर आपने ऐसे करा तो आपका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा, डॉक्टर से उसका लाइसेंस ले लिया जाएगा, फिर वो प्रैक्टिस नहीं कर सकता। इसी तरह से मैनेजमेंट के अंदर हमारे पास में प्रोफेशनल एसोसिएशंस तो हैं, लेकिन मैनेजर्स को ज़रूरी नहीं है ना कि वो अपने आप को उसके अंदर रजिस्टर करवाए। तो सेम ऐसे ही मैनेजर्स के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो किसी कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करें। तो ये फीचर भी जो है प्रोफेशन का वो मैनेजमेंट में आज प्रेजेंट नहीं है, लेकिन फ्यूचर में प्रेजेंट हो सकता है। लास्ट है सर्विस मोटिव। जितने भी प्रोफेशंस होते हैं ना, उनका मेन मकसद पता है क्या होता है कि अपने क्लाइंट्स को सर्व करना डेडिकेशन के साथ में। प्रोफेशंस का मेन मकसद कभी भी पैसा कमाना नहीं होता, हालांकि वो कमाते हैं, थियोरेटिकल बात है।
पैसा कमाना नहीं होता, अपने क्लाइंट्स को सर्व करना होता है। लेकिन मैनेजमेंट का मेन मकसद होता है ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करना, पैसा कमाना, सेल्स मैक्सिमाइज करना, मार्केट में अपना शेयर इंक्रीज करना। तो ये फीचर भी हमारा जो प्रोफेशन का है वो मैनेजमेंट में आज प्रेजेंट नहीं है, फ्यूचर में हो सकता है। तो हम ये बोल सकते हैं all the features of profession are not present in management. Profession के सारे के सारे फीचर्स मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं है, सिर्फ पहले वाला प्रेजेंट था, but very soon these will be included in management. But बहुत जल्दी ये जो फीचर्स है ना प्रोफेशन के, ये मैनेजमेंट में फ्यूचर में इंक्लूड होंगे। Management is on the path of becoming a profession, ये इंपॉर्टेंट लाइन है एमसीक्यूज के अकॉर्डिंग। समझ में आ गया nature of management. Management art है, साइंस नहीं है, मैनेजमेंट प्रोफेशन नहीं है, मैनेजमेंट इन एग्जैक्ट साइंस है और सोशल साइंस है, प्योर साइंस नहीं है। समझ में आया? मैनेजमेंट आर्ट है और मैनेजमेंट प्रोफेशन नहीं है, लेकिन फ्यूचर में प्रोफेशन हो सकता है। करेक्ट है, आगे बढ़ जाएं। अब बात करते हैं levels of management. Levels of management में हमारे पास में तीन लेवल्स हैं। एक होता है टॉप लेवल मैनेजमेंट, एक होता है मिडिल लेवल मैनेजमेंट, एक होता है लोअर लेवल मैनेजमेंट। ये टॉप लेवल मैनेजमेंट है, इनके नीचे आते हैं मिडिल लेवल मैनेजर्स और इनके नीचे आते हैं लोअर लेवल मैनेजर्स और इनसे भी नीचे होते हैं हमारे वर्कर्स। देखो टॉप लेवल मैनेजर्स में कौन आ जाते हैं? बड़े बड़े लोग। इसके अंदर सीईओ आ जाता है, प्रेसिडेंट आ जाता है, वाइस प्रेसिडेंट आ जाता है, इसमें सीएफओ आ जाता है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, इसके अंदर हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वगैरह आ जाते हैं। तो टॉप लेवल मैनेजर्स के अंदर बड़े बड़े लोग हैं। समझ में आया? सबसे ज्यादा पावर, अथॉरिटी को ही हम पावर बोलते हैं। सबसे ज्यादा अथॉरिटी किसके पास में होती है? टॉप लेवल मैनेजर्स के बाद में। इसके बाद में आते हैं मिडिल लेवल मैनेजर्स, यानी कि अलग अलग डिपार्टमेंट्स के हेड, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का head production manager, sales department का head sales manager, marketing manager हो गया हमारा, परचेज मैनेजर वगैरह हो गया, ब्रांच मैनेजर वगैरह हो गए। ये मिडिल लेवल मैनेजर्स हैं। इनसे नीचे आते हैं लोअर लेवल मैनेजर्स, जिन्हें हम ऑपरेशनल लेवल मैनेजर्स भी बोलते हैं। ये इमीडिएटली किसके कॉन्टैक्ट में होते हैं? वर्कर्स के कॉन्टैक्ट में होते हैं। ये वर्कर्स को सुपरवाइज करते हैं, इसलिए हम इन्हें सुपरवाइजर भी बोलते हैं, फोरमैन भी बोलते हैं, जूनियर मैनेजर या फिर इंस्पेक्टर्स भी बोलते हैं। ये वर्कर्स के कॉन्टैक्ट में होते हैं, वर्कर्स की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं और वर्कर्स को इंस्ट्रक्शंस देते हैं। समझ में आया? सबसे ज्यादा अथॉरिटी टॉप लेवल मैनेजर्स के पास में है, उससे कम मिडिल लेवल मैनेजर और उससे भी कम लोअर लेवल मैनेजर्स। लेकिन अगर हम अकाउंटेबिलिटी की बात करें, जवाबदेही की बात करें कि कोई काम नहीं हुआ तो हमें सामने वाले को जवाब देना पड़ता है ना, तो लोअर लेवल मैनेजर्स किसे जवाब देंगे? मिडिल लेवल मैनेजर्स को। मिडिल लेवल मैनेजर्स ही पूछेंगे ना लोअर लेवल मैनेजर्स से ये काम क्यों नहीं हुआ। लोअर लेवल मैनेजर्स किसे जवाब देते हैं? मिडिल लेवल मैनेजर्स को। और मिडिल लेवल मैनेजर्स किसे जवाब देते हैं? टॉप लेवल मैनेजर्स को। तो सबसे पहले टॉप लेवल मैनेजर्स कौन आ रहा है? टॉप लेवल मैनेजर्स के अंदर इसमें हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आ गए, चेयरमैन आ गया, मैनेजिंग डायरेक्टर आ गया, general manager, president, vice president, CEO, CFO, ये सब किसमें आते हैं? टॉप लेवल मैनेजर्स के अंदर। काम क्या है? ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करना, ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्लान्स और पॉलिसीज बनाना, ये देखना कि मिडिल लेवल मैनेजर्स जो है वो कौन कौन सी एक्टिविटीज परफॉर्म करेंगे, सारे रिसोर्सेज को इकट्ठा करना, पैसा इकट्ठा करना, फिक्स्ड असेट्स वगैरह को इकट्ठा करना, ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के सर्वाइवल के लिए ये लोग अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल हैं।
आउटसाइड वर्ल्ड जो बाहर सरकार है या फिर जो भी कॉम्पिटिटर्स वगैरह है उन सब के साथ में कम्युनिकेट करने का काम किसका है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का, टॉप लेवल मैनेजर्स का। अलग अलग एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करके चलना, तालमेल बैठा के चलना, पूरे बिजनेस के एनवायरनमेंट को एनालाइज करना और ये देखना कि अगर बिजनेस के एनवायरनमेंट में कोई चेंज आ रहा है तो इसका बिजनेस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये सब किसमें आता है? टॉप लेवल मैनेजमेंट के अंदर। समझ में आया? उसके बाद में कौन आ जाते हैं हमारे मिडिल लेवल मैनेजर्स, यानी कि अलग अलग डिपार्टमेंट्स के हेड, डिपार्टमेंटल हेड्स, जैसे परचेज मैनेजर हो गया, सेल्स मैनेजर हो गया, मार्केटिंग मैनेजर हो गया, सुपरिटेंडेंट हो गया, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो गया, ये सब किस में आते हैं? मिडिल लेवल मैनेजर्स के अंदर। इनका काम क्या है कि जो टॉप लेवल मैनेजर्स ने प्रोग्राम्स और पॉलिसीज बनाए हैं उसके बारे में लोअर लेवल मैनेजर्स को बनाना, बताना जो इनके नीचे है। सबसे पहले टॉप लेवल मैनेजर्स, ये है मिडिल लेवल मैनेजर्स और इनसे नीचे आ गए हमारे लोअर लेवल मैनेजर्स। तो इनका काम क्या है? इनकी पॉलिसीज के बारे में इनको बताना। समझ में आया? अपने अपने डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज करना। अगर इनके डिपार्टमेंट में लोगों की ज़रूरत है तो ये लोग रिक्रूटमेंट करते हैं, नए लोगों को हायर करते हैं, स्टाफ को सिलेक्ट वगैरह करते हैं, स्टाफ हायर करना, अपने डिपार्टमेंट के लोगों को मोटिवेट करना कि वो अपना बेस्ट दें, दूसरे डिपार्टमेंट्स के साथ में एक कोऑपरेशन होए, एक कोऑर्डिनेशन बैठा के चलना, कोऑपरेट करके चलना, मिलजुल कर चलना। और लोअर लेवल मैनेजर्स जो हैं वो responsible for activities of lower level managers. अगर लोअर लेवल मैनेजर्स से कोई गड़बड़ हो जाती है तो ये जो टॉप लेवल मैनेजर्स है वो किससे बात करेंगे? वो मिडिल लेवल मैनेजर से पूछेंगे गड़बड़ क्यों हो गई। तो मिडिल लेवल मैनेजर्स कहीं ना कहीं लोअर लेवल मैनेजर्स के काम के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, जिम्मेदार है। लास्ट आता है हमारे पास में लोअर लेवल मैनेजर्स। याद रखना इसे हम ऑपरेशनल लेवल मैनेजर्स भी बोलते हैं और सुपरवाइजरी लेवल मैनेजर्स भी बोलते हैं। सुपरवाइजर आ जाते हैं, क्लर्क इसमें आ जाते हैं, सुपरिटेंडेंट हो गए हमारे, foreman and sub department executives हो गए, ये सब किसमें आते हैं हमारे लोअर लेवल मैनेजर्स के अंदर। पीछे भी मैंने सुपरिटेंडेंट लिख दिया था क्या कहीं गलती से, ये प्लांट सुपरिटेंडेंट था, ठीक है ना, ये प्लांट सुपरिटेंडेंट था, ये सिंपल हमारा सुपरिटेंडेंट है। तो ये सब किसमें आते हैं हमारे लोअर लेवल मैनेजर्स के अंदर। ये इमीडिएटली वर्कर्स के कॉन्टैक्ट के अंदर होते हैं, वर्कर्स को इंस्ट्रक्शंस देते हैं और वर्कर्स की ग्रेवेंसेस, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करते हैं। रिप्रेजेंटिंग द प्रॉब्लम्स और grievances of workers before the middle level managers. इनका काम क्या है? वर्कर्स की जो भी प्रॉब्लम्स है, जो भी ग्रेवांसेस है, उनके जो भी प्रॉब्लम्स है उनके बारे में मिडिल लेवल मैनेजर्स को बताना। मेंटेनिंग गुड वर्किंग कंडीशंस, ये मेक श्योर करके रखते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अच्छी वर्किंग कंडीशंस हो, हेल्दी रिलेशंस हो सुपीरियर्स और सबॉर्डिनेट्स के बीच में। जो बॉस होता है उसे हम सुपीरियर बोलते हैं, बॉस के अंडर जो काम करता है उसे हम सबॉर्डिनेट बोलते हैं। उनके बीच में आपस में अच्छे रिलेशंस हो, सेफ और सिक्योर वर्किंग एनवायरनमेंट होना चाहिए, स्पेशली फीमेल्स की अगर बात आती है। क्वालिटी स्टैंडर्ड्स मेंटेन करके चलना, अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट ही बनाए वर्कर्स हमारे। स्टीडी फ्लो ऑफ आउटपुट होना चाहिए, कंटिन्यूअसली प्रोडक्शन करें हमारे वर्कर्स, कंटिन्यूअस प्रोडक्शन होना चाहिए। वर्कर्स के मोराल को हाई रखना, टीम स्पिरिट डेवलप करना, इन्हें इंस्ट्रक्शंस देना, जो भी मिडिल लेवल इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं उन इंस्ट्रक्शंस को किसे पास ऑन करना, वर्कर्स को पास ऑन करना, वेस्टेज कम से कम हो, रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो, ये सब कुछ कौन देखते हैं हमारे लोअर लेवल मैनेजर। समझ में आ गया, यहाँ तक क्लियर है?
फिर बात करते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। देखो मैनेजमेंट में क्या होता है, सबसे पहले प्लानिंग होती है। प्लानिंग में एडवांस में डिसाइड करा जाता है what to do, क्या करना है, how to do, कैसे करना है, when to do, कब करना है, and from whom to do, ये काम कौन करने वाला है, सब कुछ एडवांस में डिसाइड करा। फिर हम सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हैं, सारे रिसोर्सेज को असेंबल करते हैं, फिक्स्ड असेट्स खरीदेंगे, पैसा अरेंज करेंगे, अलग अलग डिपार्टमेंट्स वगैरह बनाए जाते हैं, ऑर्गेनाइज करा, सारी चीज़ों को अरेंज करा। अब काम करने के लिए स्टाफ चाहिए, स्टाफ को हायर करा जाता है, स्टाफ को रिक्रूट करा जाता है, अट्रैक्ट करा जाता है, आओ यार हमारे यहाँ पर वैकेंसी है, अप्लाई करो, बेस्ट लोगों को सिलेक्ट करा जाता है, उन्हें पे करना, उन्हें मोटिवेटेड फील कराना स्टाफिंग में आ गया। डायरेक्शन देना, स्टाफ को बताना काम किस तरह से करना है, स्टाफ को मॉनिटर करना, डायरेक्शन देना, कंट्रोल करना, स्टाफ को अच्छे से मॉनिटर करना कि स्टाफ किस तरह से काम कर रहा है और सारी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करना, देखना जैसा हम लोगों ने प्लानिंग में सोचा था एक्चुअल काम उसी तरह से हो रहा है या नहीं हो रहा, और अगर कुछ डिफरेंसेस आ रहे हैं, डेविएशंस आ रहे हैं तो करेक्टिव एक्शंस भी लेना, उन्हें करेक्ट करने की कोशिश करना। ये पांच क्या हो गए, मैनेजमेंट के फंक्शंस हो गए। लास्ट टॉपिक पर आते हैं कोऑर्डिनेशन। देखा जाए तो मैनेजमेंट के पांच फंक्शंस है, planning, organising, staffing, directing, controlling, लेकिन इसके अलावा भी एक फंक्शन और होता है, that is coordination. Coordination का मतलब है तालमेल बैठा के चलना। डांस में देखा एक का हाथ ऊपर जाता है, सबका हाथ ऊपर जाता है, एक का हाथ नीचे आता है, सबका हाथ नीचे आता है, this is coordination. एक साथ में चलना, एक डायरेक्शन में चलना, इधर उधर भटक भटक के नहीं चलना, that is coordination. तालमेल बैठा के चलना, कोऑर्डिनेशन भी मैनेजमेंट का ही एक फंक्शन है। The process by which managers synchronize the activities of different departments, अलग अलग डिपार्टमेंट्स की एक्टिविटीज को सिंक्रोनाइज करके चलना, एक साथ लेकर चलना, सबके बीच में तालमेल बैठा के चलना, this is coordination. Coordination की वजह से ही सारे के सारे फंक्शंस जो हैं मैनेजमेंट के, planning, organising, staffing, directing, controlling, वो सही से हो सकते हैं। और बहुत बार एमसीक्यूज में पूछा जाता है dash is the essence of management, तो वहां पर आप लिखोगे coordination is the essence of management, dash is the essence of management. Management के लिए बहुत जरूरी है, क्या जरूरी है? कोऑर्डिनेशन। क्यों? क्योंकि coordination is needed to perform all the functions of management. आपको मैनेजमेंट के जितने भी फंक्शंस परफॉर्म करने हैं सबके लिए कोऑर्डिनेशन जरूरी है। जब टॉप लेवल मैनेजर्स प्लानिंग करते हैं तब कोऑर्डिनेशन का जरूर होना जरूरी है, तालमेल का होना जरूरी है। जब ऑर्गेनाइजिंग होती है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्रिएट करा जाता है, डिपार्टमेंट्स बनाए जाते हैं, तब कोऑर्डिनेशन, तालमेल का होना जरूरी है, सब लोग मिलजुल कर एक साथ काम करें। जब स्टाफ को हायर करा जाता है, ट्रेन करा जाता है, तब कोऑर्डिनेशन का होना जरूरी है। जब एम्प्लॉयज को डायरेक्शन दी जा रही है कि काम किस तरह से करना है, तब कोऑर्डिनेशन का होना जरूरी है। और जब कंट्रोलिंग होती है, प्लान्ड परफॉर्मेंस को एक्चुअल परफॉर्मेंस से कंपेयर करा जाता है, तब कोऑर्डिनेशन का होना जरूरी है। समझ में आया? Coordination is required at all the levels, her level पर चाहिए। टॉप लेवल मैनेजर्स को भी जरूरी है कि वो सारी चीजों को कोऑर्डिनेट करें जब वो प्लान्स, पॉलिसीज, ऑब्जेक्टिव्स वगैरह बना रहे हैं।
मिडिल लेवल मैनेजर्स के लिए ज़रूरी है कि वो दूसरे डिपार्टमेंट्स के साथ में, जो सेल्स मैनेजर है वो purchase manager, production manager, marketing manager, इन सब के साथ में कोऑर्डिनेशन बैठा के चले, तालमेल बैठा के चले। और लोअर लेवल मैनेजर्स के लिए भी ज़रूरी है कि वर्कर्स के बीच में एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, सब लोग एक डायरेक्शन में चले, इधर उधर ना जाए। Coordination is the most important function of an organisation. Her organisation के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन ये मेक श्योर करके रखता है orderly arrangement of individual and group efforts towards accomplishment of common goals, कि भाई जितने भी इंडिविजुअल एफर्ट्स है, इंडिविजुअल्स अपनी तरफ से जितना भी एफर्ट डाल रहे हैं वो सारे एफर्ट्स एक डायरेक्शन में जाए ताकि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर जा सके। जो भी गोल है, चाहे वो पैसा कमाना हो, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन हो, सेल्स मैक्सिमाइजेशन हो, मार्केट में अपने शेयर को इंक्रीज करना हो, कुछ भी हो, any organisation which fails to coordinate its activities can not survive in long run. एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जिसमें प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं है, हर कोई अलग अलग डायरेक्शन में जा रहा है, किसी को किसी से कोई मतलब नहीं है, ऐसा ऑर्गेनाइजेशन लॉन्ग रन में कभी भी सक्सेस नहीं पा सकता, हमेशा फेल होगा। समझ में आया? तो coordination is the essence of management. Nature of coordination यानी कि features of coordination. Coordination integrates group efforts. Coordination की हेल्प से भी जितने भी अदर लोग हैं उन सबके एफर्ट्स को इकट्ठा करा जा सकता है, कोई इधर उधर नहीं भागेगा, सबके एफर्ट्स को एक डायरेक्शन में लेकर जाया जा सकता है, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे अलग अलग इंडिविजुअल्स हैं, हर कोई अलग अलग बैकग्राउंड से आए हैं, लोगों की लैंग्वेज अलग होती है, हर किसी का वर्किंग स्टाइल अलग है, हर कोई अलग अलग कल्चर से है, उन सबके एफर्ट्स को यूनिफाई करने का, इकट्ठा एक डायरेक्शन में लेकर चलने का काम किसका है? कोऑर्डिनेशन का। Ensures unity of efforts. Coordination make sure करके रखता है कि जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं वो सारे के सारे हाथ में हाथ डाल के चले, सारे डिपार्टमेंट्स के बीच में एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, चाहे आप प्लानिंग कर रहे हो, चाहे ऑर्गेनाइजिंग कर रहे हो, स्टाफिंग कर रहे हो, कंट्रोलिंग कर रहे हो, डायरेक्टिंग कर रहे हो, हर टाइम पर कोऑर्डिनेशन का होना ज़रूरी है, तालमेल का होना ज़रूरी है। परवेसिव है, हर डिपार्टमेंट के अंदर कोऑर्डिनेशन देखा जाता है, हर ऑर्गेनाइजेशन में कोऑर्डिनेशन देखा जाता है, चाहे लार्ज स्केल कंपनी हो, चाहे स्मॉल स्केल बिजनेस हो, चाहे मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न हो, चाहे सर्विस देने वाला कोई आउटलेट है, हर जगह पर कोऑर्डिनेशन होता है। हर मैनेजर के लिए ज़रूरी है, पीछे देखा था टॉप लेवल मैनेजर्स भी कोऑर्डिनेशन बैठा के चलते हैं जब वो एक्टिविटीज़ प्लान करते हैं कि मिडिल लेवल मैनेजर्स को कौन कौन से काम करने हैं। जब मिडिल लेवल मैनेजर्स काम करते हैं तभी भी वो कोऑर्डिनेशन बैठा के चलते हैं अलग अदर डिपार्टमेंट्स के साथ में, और लोअर लेवल मैनेजर्स भी मेक श्योर करके रखते हैं वर्कर्स के बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन हो। तो हर मैनेजर का काम है। और डेलिबरेट फंक्शन है, डेलिबरेट मतलब जानबूझ कर करे जाने वाला फंक्शन है, ऐसा नहीं है कि ये काम अपने आप हो रहा है। मैनेजर्स जानबूझकर कोऑर्डिनेशन करके चलते हैं, कोऑर्डिनेट करके चलते हैं सारी एक्टिविटीज को। अगर कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो बिजनेस लॉन्ग रन में सर्वाइव नहीं कर सकता। समझ में आया? लास्ट है कोऑर्डिनेशन की क्या इंपॉर्टेंस है।
ग्रोथ इन साइज, देखो जब हमारा बिजनेस ग्रो करता है तब नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ बढ़ने लगते हैं, हर कोई अलग-अलग बैकग्राउंड से आ रहा है, हर किसी का वर्किंग स्टाइल अलग है, हर किसी की भाषा अलग है, अलग-अलग कल्चर है, तब हमारे पास में नंबर ऑफ ब्रांचेस होंगे, तब हमारे पास में नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स होंगे, इतने सारे अलग-अलग इंडिविजुअल्स हैं, हर किसी की अपनी अपनी नीड्स है, अपने अपने मकसद हैं, इन सबको एक डायरेक्शन में लेकर चलना, इन सब की एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऑर्गेनाइजेशन जब ग्रो करता है ना तब कोऑर्डिनेशन ज़रूरी है। फंक्शनल डिफरेंशिएशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप लोगों ने देखा होगा अलग-अलग फंक्शंस के बेसिस पर डिपार्टमेंट्स बनते हैं। For example purchase department, sales department, marketing department, production department, finance department, अलग-अलग फंक्शंस के लिए हम लोगों ने डिपार्टमेंट्स बना दिए और सारे के सारे डिपार्टमेंट्स आपस में कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, लड़ाई ना हो, कोई अपने आप को सुपीरियर ना समझे, इधर उधर ना भटके, सब लोग एक साथ मिलजुल कर काम करें, सारे डिपार्टमेंट्स हैंड इन हैंड काम करें, हाथ में हाथ डालकर काम करें, उसके लिए कोऑर्डिनेशन ज़रूरी है। और लास्ट है स्पेशलाइजेशन। आजकल मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज के अंदर हर काम के लिए स्पेशलाइज्ड लोग होते हैं, हर कोई अपने अपने काम में स्पेशलाइज्ड है, अपने अपने काम में परफेक्ट है, और फिर ये स्पेशलाइज्ड लोगों को लगता है यार हम ही सही हैं, दूसरा गलत है, हम ही सही हैं, दूसरा गलत है। अब इन सब लोगों के बीच में आपस में कोई कॉन्फ्लिक्ट्स, कोई लड़ाई वगैरह ना हो, उसके लिए भी कोऑर्डिनेशन का होना ज़रूरी है, तालमेल बैठाकर चलना ज़रूरी है। समझ में आ गई कोऑर्डिनेशन की इंपॉर्टेंस भी। With this chapter number 1 nature and significance of management हम लोगों ने आज कंप्लीट कर लिया। लेक्चर कैसा लगा मुझे कमेंट्स के अंदर बताना और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना। और ऐसी ही सीरीज मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, मैंने मैक्रो और इंडियन इको की भी अपलोड कर रखी है, सारी चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सारी प्लेलिस्ट का लिंक। तो इन वीडियोस को अच्छे से अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना। Lots of love, see you tomorrow, bye bye.